इसी खेट में तो आपने इस बार ले चलते हैं आलू के खेट पर और आपको दिखाते हैं जए जवान जए किसान नमस्कार दुआ सलाम कैसे हो आप सभी आसा करते हैं कि आप सभी बहुत ही अच्छे हो आज दिनांक 11 जन्वरी है और आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं कि फर्खाबाज छेतर में इतनी बारिस होने के बापजूद भी आलू की खोदाई हो रही है एक खेतों में नहीं कई सारे खेतों अभी फिलाल में हम उत्तर परदेश के फर्खाबाज जिले के जरारी भड़ों से ग्राम पंचायद में आ चुके हैं यहाँ पे बहुत सारा यह पूरा का पूरा बेल्ट जो है आलू का बेल्ट है यहाँ पे हर खेत में आलू आलू के सिवा कुछ नहीं किया जाता है और अभी फिलाल में हम ये जानने के लिए भी इस छेतर में आये थे कि इस बारश से इस छेतर में आलू पे क्या effect पड़ेगा या क्या पड़ा है तो यहां के जो local के किसान है वो ये चीज़ बता पाएंगे तो चलिए back camera से आलू की जो खुदाई हो रही है वो हम आप लों को दिखाते हैं और यहां पे आलू पे क्या कैसा फर्क पड़ा है या क्या कैसा हालात है आलू का तो चलिए back camera से अभी यहां पे चल के आप लोगों को हम बिल्कुल किसानों से direct बतचित कराते हैं और जानते हैं आलू का हालात कैसा है वीडियो पसंद आए दूसरे भाइं को सब्सक्राइब कर देना चलिए मेरे साथ वीडियो को करते हैं कांटीनियू तो अभी फिलाल में हम आप लोगों को ले चलते हैं आलू के खेत पर और आपको दिखाते हैं कि जो आलू की खोदाई हो रही है वो किस तरीके से हो रही है क या फर्क पड़ा है इस वार आलू की फस्पल इस वारिस का जो इस समय हो रही है अभी आप लोग देख पा रहे हूँ इदर जो आलू की खोदाई है अची तरीके से हो ही रही है और इधर जो है इदर कुछ तुछ हो एक पार रहे हैं ये बालू मिट्टी है इसलिए आपर हो रही आलू की खुदाई और आलू खुदते जा रहे हैं और बिल्कुल कटे सिलते जा रहे हैं और लदने का इंतिजाम किया जा रहा है लेकिन कल के पेच्चा से आज जो आलू की खेद हैं और आलू की किसान हैं बिल्कुल बेचिंते ना हो क्योंकि आज हमें लग रहा बार कि बिल्कुल जो बेल है वो बिल्कुल हरी थी और आलू जो था जान दूनों का नहीं लग रहा है मुझे अभी यहां के जो किसान है उनसे बाचित कर लेंगे दर आप लोग देख पा रहे हो दर आलू की खुदाई बगारा जारी है अभी चल लाएं वहां पर पूंच लेंग कि कैसा पैदावार निकल लाएं परेशने साल के पेच्चा से और जैसा कि लोग कारइद की बारिस की बज़े से आलू की खुदाई जो हैं कई दुनों के रोक गई है लेकिन ऐसा इच्छेत्र में संबाव इसलिए नहीं है कि इस छेत्र की जो मिट्टी है वो बालू मिट् करती नहीं है इसलिए अलुकि खुदाई हो पा रही है यहां पर कुछ भाई लोग खुदाई कर रहे हैं आई कौन किसका भाई कि अब पार दाल भी बनाई थी वहां इसी केद में तो आपने इसमार तो बहुत जल्दी आलु खुद दिये वाई इसा क्यों कर वाई अच्छा सब्साल में रही है जैसा यहां पर लगा था दो दो दीन से 1000 को खुद अच्छा यहां पर आलू की खुदाई हो रही है कि इस खेट में हो रही है उदर भी हो रही है लगबग सभी जगह और यहां तो कोई फरक नहीं पड़ा में लग रहा है और यहां आई मोटी माटी जो है उसमें नहीं पुद पाएंगे अच्छा जैसे इस लोग कह रहे हैं कि इस बार से मालब क्या परक पड़ेगा इस आलू पे बाधिया अलू कोई फरक नहीं पड़ेगा अच्छी पईदाबार है बहुत बढ़ीया पईदाबार देगा नों प इस निकालो सारे अलू निकालो गिनेंगे बहुत अच्छी पईदाबार है इस हिसाब से इस साल और इस साल जैसा कि लोग कह रहे हैं कि बारिस की बज़े से दो तीन वार बारिस हुआ आलू मारा गया ऐसा तो मुझे नहीं लग रहा आपके छेतर में आए आलू नहीं अलू तयार है जो कहरें पकी सीजन वाला लोग तयार करते हैं उसका अच्छा तो अभी आलू आप कहां ले जाओगे मंडी में च्छिपराव मंडी में क्या बाओ चले पता कि आज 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 तो बईया चारसा हो चारसा दस्वीस और पही चलना है आज आपने पत अच्छा अच्छा यह भी एक मतलब एक प्रक्रिया चल लगी है ऐसी पानी में आलू की मतलब खुदाई होके और गयों की बभाई हो जाएगी ऐसे यह भी चलना है ना इतर कच्छी सेजन का अलू कितना और बच्छा है भी अब लोग कहरें दर पानी बढ़ गया है हमें त अचिए उनाय यह दो बाद करें का अच्छा और आख जाए निटी बोले मेंगे जाए अच्छा आए